इस वीडियो में मैं दोस्तों आप लोगों से बात करूंगा Ranunculus के plant के बारे में। ये जो सामने आप मेरे सामने plant देख रहे हैं, इसको Ranunculus बोलते हैं। कुछ कुछ गुलाब के फूल की तरह इसका फ्लावर होता है और लेकिन कम्प्लीटली डिफरेंट plant है। तो इसके बारे में कुछ ऐसी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा जो अगर आप अपने Ranunculus के plant में फॉलो करेंगे तो बहुत ही अच्छी तरीके से उसमें फ्लावर ग्रोथ होगी, ओवरऑल plant ग्रोथ होगी और बड्स भी भरपूर बनती रहेंगी। तो प्लीज़ पूरी वीडियो देखिए। मेरा नाम अक्षय है और मैं आप सब लोगों का the right gardening YouTube channel में स्वागत करता हूँ। दोस्तों सबसे पहले मैं आपसे बात कर लेता हूँ कि Ranunculus का plant मैंने कैसे ग्रो किया है, कैसे इसको मैं कहाँ से लेके आया हूँ। इसको वैसे आप सीड से ग्रो कर सकते हैं। Ranunculus के सीड्स आसानी से plant नर्सरी, लोकल नर्सरी या मार्केट में आसानी से अवेलेबल है। आप वो लेके आ सकते हैं और अपना मनचाहा पॉटिंग मिक्स बना के इस plant को ग्रो कर सकते हैं। इसकी जो सीडलिंग्स होती हैं वो सितंबर से अक्टूबर के महीने में लगानी होती हैं और इसकी जो पूरी फ्लावरिंग और पूरा ग्रोथ सीजन होता है वो दिसंबर एंड या जनवरी तक शुरू हो जाता है। अब इसके जो फूल हैं वो अप्रैल तक रहेंगे। उसके बाद टेम्परेचर बढ़ने की वजह से ये plant थोड़ा सा ख़राब होना शुरू हो जाता है, मरना शुरू हो जाता है और तब एक्चुअली एक टाइम आता है जब इस plant के आप सीड्स इकट्ठे करके रख सकते हैं नेक्स्ट नेक्स्ट ग्रोइंग सीजन के लिए। तो ये वाला जो plant है ये मुझे थोड़ा सा एक्सपेंसिव मिला, मुझे डेढ़ सौ रुपये का ये पौधा मिला है। Ranunculus के plant जनरली महंगे ही मिलते हैं और अच्छा पौधा, बड़ा पौधा अगर आप लेंगे तो वो भी काफ़ी महंगा आपको मिल सकता है। वैसे मैं आपको रेकमेंड करूंगा कि आप इसको सीड से खुद ग्रो करें, क्योंकि सीड से ग्रो करने का plant को एक अपना ही मज़ा होता है। तो इसको लाके मैंने ये दस इंच के सीमेंट के गमले में लगा दिया है, जो पॉटिंग मिक्स मैं इसके लिए तैयार कर रहा था और इसके लिए जो मैंने पॉटिंग मिक्स तैयार किया है वो उसका मैं प्रोपोर्शन आपको बता देता हूँ, उसका कॉम्पोजिशन मैं आपको बता देता हूँ। इसमें थर्टी परसेंट आपने गार्डन सॉइल लेनी है, फोर्टी परसेंट इसमें कोई भी गार्डन ऑर्गेनिक मैन्योर या गाय के गोबर की खाद जैसे कि वर्मी कंपोस्ट आप ले सकते हैं, और थर्टी परसेंट इसमें आपने लेना है सैंड या कोकोपीट। इस पूरे पॉटिंग मिक्स को अच्छे से आपने मिक्स करना है और अपने मनचाहे गमले में लगा देना है। अब इसकी लोकेशन के बारे में बात करते हैं। Ranunculus को ग्रो करने के लिए ऐसी लोकेशन की ज़रूरत है जहां पे चार से पाँच घंटे की डायरेक्ट सनलाइट इस plant पे पड़े, क्योंकि ये एक ही ऐसा plant है, सीजनल plant है, सर्दियों में ग्रो किया जाता है तो जनरली जो टेम्परेचर होता है वो थोड़ा सा कम होता है, तो धूप वाली लोकेशन इसको ग्रो करने के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो मेक श्योर करिए इसको डेली चार से पाँच घंटे की धूप हमेशा मिलती रहे, तभी इसमें अच्छे से बड ग्रोथ होगी, तभी इसमें अच्छे से फ्लावर ग्रोथ होगी और ओवरऑल plant जो है आपका हेल्दी रहेगा। अब बात कर लेते हैं वाटरिंग के बारे में, किस तरीके से आपने Ranunculus के plant को पानी देना है। देखिए Ranunculus का plant जो है एक सीजन plant है, तो हमें एक समझना पड़ेगा। और विंटर्स में जनरली जो भी फ्लावरिंग प्लांट्स होते हैं उनकी जो केयर होती है, जो वाटरिंग रिक्वायरमेंट्स होती हैं वो थोड़ी सी कम हो जाती हैं। तो वाटरिंग रिक्वायरमेंट्स कम होने का मतलब क्या है कि जो मॉइस्चर है मिट्टी का वो इतनी जल्दी सूखता नहीं है, इतनी जल्दी इवेपोरेट नहीं होता उसका मॉइस्चर, क्योंकि टेम्परेचर कम है, गर्मी ज़्यादा पड़ नहीं रही और धूप भी बहुत ज़्यादा तेज़ नहीं होती, तो मॉइस्चर बना रहता है। तो आपने मेक श्योर करना है कि सर्दियों के मौसम के दौरान आप अपने Ranunculus के plant को ओवर वाटर ना कर दें, क्योंकि अगर आप ओवर वाटर कर देंगे इस plant को तो खराब होना शुरू हो सकता है ये पौधा और इसकी जो लीव्स हैं वो येलो होनी शुरू हो सकती हैं।
तो आपने इस plant में एक वाटरिंग शेड्यूल बनाने की कोशिश करनी है। आपने देखना है कि कब कब कैसे कैसे किस वाटरिंग के तरीके से आपका जो plant है वो एडजस्ट कर पा रहा है। तो मैं इस plant में पर्सनली हर तीन से चार दिन में एक बार ही पानी देता हूँ, लेकिन मैं अच्छे से पानी देता हूँ और वो मॉइस्चर धीरे धीरे एब्जॉर्ब होके रिटेन रहता है मिट्टी में, क्योंकि फ्रीक्वेंटली पानी देने की ज़रूरत इसमें नहीं पड़ती और वो मॉइस्चर रिटेन रहता है तो plant उसमें ऑटोमेटिकली मॉइस्चर जो है मिट्टी से एब्जॉर्ब करता रहता है। आपका जो वाटरिंग शेड्यूल है आपके plant के ऊपर डिपेंड करता है कैसी लोकेशन में आपने उसको रखा हुआ है। अगर धूप वाली लोकेशन में रखा हुआ है तो दो से तीन दिन में एक बार आप पानी अपने Ranunculus के plant को दे सकते हैं। अब बात कर लेते हैं फर्टिलाइजेशन के बारे में। देखिए, फर्टिलाइजेशन जब Ranunculus की आती है तो इसमें कोई भी वेल बैलेंस फर्टिलाइजर चलेगा, जैसे कि एनपीके उन्नीस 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 या बीस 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 रेशो वाला फर्टिलाइजर इसमें आसानी से यूज कर सकते हैं। उसी के साथ आप डीएपी के चार से पांच ग्रैनुल्स भी यूज कर सकते हैं। ये दोनों फर्टिलाइजर्स को साथ में यूज कर सकते हैं आप हर पंद्रह से बीस दिन में, और अच्छे रिजल्ट्स अभी तक मुझे देखने को मिले हैं और आपको भी अच्छे रिजल्ट्स देखने को मिल सकते हैं। एनपीके आसानी से अवेलेबल होता है मार्केट में, डीएपी भी आसानी से अवेलेबल है। चार से पांच दाने ही यूज करने हैं डीएपी के, ज़रूरत से ज़्यादा यूज़ नहीं करना डीएपी, क्योंकि डीएपी एक काफ़ी स्ट्रॉन्ग खाद होती है, काफ़ी स्ट्रॉन्ग केमिकल खाद होती है, और हो सकता है अगर आप ओवर यूज़ करेंगे डीएपी का तो आपके plant की जो जड़ें हैं वो जलना भी शुरू हो जाए। तो डीएपी और एनपीके थोड़ा संभाल के यूज़ करिए। इसके अलावा वर्मी कंपोस्ट हर दो, हर डेढ़ से दो महीने में ऊपर ऐसे ड्रेसिंग की तरह डाल सकते हैं मिट्टी के ऊपर, और ऑटोमेटिकली वो डिकम्पोज होना शुरू हो जाएगा। इसके अलावा अगर आप ऑर्गेनिक मैन्योर कोई और यूज़ करना चाहते हैं तो लिक्विड सीवीड एक्सट्रैक्ट आता है, जिसमें 61 ऐसे माइक्रो न्यूट्रिएंट्स होते हैं जो आपके plant को ज़रूरत होती है जिनकी पूरी अच्छी तरीके से ग्रोथ करने के लिए और फ्लावरिंग करने के लिए, तो वो भी आप दे सकते हैं। उसकी जो बॉटल है वो मार्केट में आसानी से अवेलेबल है और उस पर इंस्ट्रक्शंस होते हैं how to use के, तो वो बॉटल आप लेके उसके इंस्ट्रक्शंस को पढ़ के उसको फॉलो कर सकते हैं। हर पंद्रह से बीस दिन में इस खाद को भी आप अपने Ranunculus के plant पे डाल सकते हैं। तो फर्टिलाइजेशन कुछ बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं है इस plant की, आपने बस एक शेड्यूल बनाने की ज़रूरत है आपको इस plant पे, और आप रेगुलरली उस शेड्यूल को फॉलो करिए फर्टिलाइजेशन के लिए और आपका plant काफ़ी अच्छी तरीके से चलता रहेगा, ग्रो करता रहेगा। अब बात कर लेता हूँ किस तरीके के कीड़े मकोड़ों का, इंसेक्ट्स का अटैक होता है इस plant में। देखिए, इसमें स्पाइडर माइट्स का अटैक काफ़ी फ्रीक्वेंट होता है और फंगल इन्फेक्शन भी काफ़ी फ्रीक्वेंट होते हैं। आपने ये Ranunculus का plant देखा होगा, इसकी जो लीव्स हैं, इसकी जो ये पेटल्स हैं वो कैसी क्लोज्ड हैं। कभी कभी लोग क्या करते हैं, पानी स्प्रे करते हैं इस plant में और इसकी जो लीव्स हैं वो भी कैसे एक दूसरे के आसपास ही ग्रो कर रही हैं, तो कभी कभी पानी यहाँ पे ट्रैप हो जाता है, तो मॉइस्चर ट्रैप होने की वजह से फंगल इन्फेक्शन यहाँ पे प्रमोट हो जाते हैं, क्योंकि टेम्परेचर कम है सर्दियों में, धूप बहुत ज़्यादा पड़ नहीं रही, बहुत ज़्यादा खिलखिलाती धूप नहीं होती है, बहुत ज़्यादा टेम्परेचर नहीं होता, तो बिल्कुल एक परफेक्ट ब्रीडिंग ग्राउंड हो जाता है फंगस के लिए, इसलिए इस plant में फंगल इन्फेक्शन बहुत ज़्यादा होते हैं। तो आपने देखा होगा कि ब्लू ब्लू से धब्बे आपके लीफ पे पड़ना शुरू हो जाएंगे या आपकी जो लीव्स है ऑटोमेटिकली मुरझा के गिरना शुरू हो जाएंगी ब्लैक ब्लैक होके। तो ये फंगल इन्फेक्शन का वो होता है, इशारा होता है। और इसमें बाकी स्पाइडर माइट्स का अटैक जैसे कि मैंने बोला काफ़ी होता है, आपको जाले जाले से अपने plant में लगे मिलेंगे।
इसमें एफिड्स का भी अटैक काफ़ी फ्रीक्वेंट होता है। आपकी जो Ranunculus की plant के पीछे हैं जो वाइट वाइट सफ़ेद सफ़ेद कलर के छोटे छोटे कीड़े आ जाते हैं, उनको एफिड्स बोलते हैं। इन सबको दूर करने का एकमात्र सोल्यूशन है, वो है नीम ऑयल कॉन्सेंट्रेट। आपने हर पंद्रह से बीस दिन में नीम ऑयल कॉन्सेंट्रेट को स्प्रे करना है अपने plant में। इसकी भी बॉटल आसानी से मार्केट में अवेलेबल होती है और उस बॉटल पे इंस्ट्रक्शंस हाउ टू यूज़ होते हैं, तो आसानी से जो आप फॉलो करके अपने plant में यूज़ कर सकते हैं। तो ये कुछ चीज़ें मैंने आपको Ranunculus के plant के बारे में बताई, जो अगर आप फॉलो करेंगे तो आपका plant बहुत अच्छी तरीके से ग्रोथ करेगा और उसमें फ्लावरिंग होगी, उसमें बड ग्रोथ भी होती रहेगी। ये चीज़ें आप अपने पौधे में फॉलो करिए और मुझे बताइए कि आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा। फिर भी इस वीडियो के बारे में अगर कुछ सवाल है, कुछ पूछना चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइए, मैं आपको उसका जवाब दूंगा। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ भी ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि वो भी Ranunculus का plant उगा सके। और अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब का बटन दबाना ना भूलें ताकि रेगुलरली ऐसे ही plant अपडेट्स आपको लाके मैं देता रहूँ। तब तक के लिए अपना बहुत सारा ध्यान रखिए friends. Thank you, good bye.